So guys, recently मैंने Amazon से अपने लिए एक बहुत ही इंट्रस्टिंग सी selfie stick order करी अब बहुत लोग कन्फ्यूज हो रहे होंगे कि मैं इस tripod को selfie stick क्यों बोल रहा हूँ So यह इस product की beauty है कि यह 2 in 1 है इसमा आपको selfie stick and tripod दोनों देखने को मिल जाएंगे So इसे मैंने अपने लिए मंगाया था मैं चेक करना चाहता था कि कितना यूसुल प्रड़क्ट है So इस वीडियो में मैं पूर आपने experience केर करूंगा इसकी पूरे features आपको बताऊंगा And end मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको यह लेने चाहिए नहीं लेने चाहिए So इस वीडियो के एंट तरह जरूर देखना आपको इससे लेड़ेट साहर इंफोमेशन मिल जाएगी And अगर अच्छी एक तो लाइक कर सकते हो and चैनल पे पहली बार आप सब्सक्राइब कर सकते हो Now let's start the video So guys, सबसे पहले हम इस सेल्फिस्टिक की ब्रैंड की बात के लेते हैं Mobilife इस ब्रैंड का नाम है मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शियों ने दे दूँगा वाज अगर आप इसे एजिली पर्चेस कर सकते हो अब बात करते हैं इसके unboxing experience की कुछ इस तरह के box में आपको यह देखने को मिल जाएगा box में इसकी detailing है उसके बारे में वीडियो में आगे बात करेंगे plus आपको box में यह main product देखने को मिल जाएगा plus इसके साथ आपको यह दो lights देखने को मिल जाएगी इन लाइट को चार्ज करने के लिए micro USB cable भी box में देखने को मिल जाएगी इस इन सब चीजों के बाद भी आपको एक और चीज में देखने को मिलती है जो कि इसी की साथ अटेच है जो कि इसका Bluetooth remote यह ऐसे करके slide होकर बाहर निकल जाता है अब यह तब काम आएगा आपके जब आप इसे selfie stick mode में यूज करोगे तब आप देखोगे कि आपको mobile में recording on करने है तो recording on कैसे करोगे तब आपके पास यह Bluetooth remote काम आजाएगा यहाँ पे एक on करने का button है इसे on करोगे यह आपके android and ios दोनों में connect हो जाता है मैंने दोनों में टेस्किया और यह धंक से काम कर रहा है तो यह चीज मुझे काफी convenient लगी इतना छोटा से remote है तो यह घूम हो जाएगा यह टेंशन रहती है तो इन्होंने इसी के अंदर इसे अज़स्ट कर दिया है तो बस यह फिट हो गया आपको कोई भी टेंशन नहीं है इसे घूम होने की जब इसे यूज़ करना हो तो आप इससे करें निकाल सकते हो आप इसे करके इसकी फीचर की बात करते हैं अब इसी महीं आपको एक mobile holder भी देखने को मिल जाता है इसे अपने मोईल में रिकॉर्डिंग कर सकते हो and mobile holder के साथ ही साथ आपको इसमें 1x4 screw compatible भी है मतलब आप इसमें अपना camera भी लगा सकते हो आप इसमें अपना action camera लगा सकते हो आप इसमें अपनी ring light लगा सकते हो so आप इसकी help से different different gadgets आप इसमें लगा सकते हो तो ये चीज मुझे काफी अच्छी लगी अब ये एक तरह से universal आप screw पोल सकते हो इसमें मेरा camera भी लग जाएगा इसमें ये मेरा माइक भी लग जाएगा तो ये एक तरह से universal screw होता है तो ये addition मुझे इसका काफी बढ़िया लगा अब next feature इसमें जो है ये भी on हो गई अभी एक light warm है एक light cool है आप इसके mode को change कर सकते हो ऐसे करके देख सकते हो brightness भी चेंज हो रही है अब दोनों light ये वाम है अगर आपको ज्यादा warm चाहिए तो वह भी कर सकते हो कम warm चाहिए तो वह भी कर सकते हो तो गैस ऐसी कुछ quality आप इसकी light से expect कर सकते हो अगर आप एकदम गुप अंधेरे में वीडियो बनाते हो इस समय light बिल्कु नहीं है रूम पर और यूपन पर यहां पर ऐसे करके आपके व्लॉगिंग सेटप बन जाएगा कुइक सेटप यह उसका है यह एंटी शेक हैंडल है आपकी यह शेक होते है थोड़े थोड़े चलते वक्त आपकी शेक को थोड़ा बैलेंस कर देगा इन जो अपके फूट्ट जाएगी थोड़ी क्लीन आईगी थोड़ी स्टेबल आएगी तो यह चीज मुझे काफी अच्छी लगी एन इसमें एक और चीज है जैसे यह हैंडल है तो आप इससे ऐसे करके मूव कर सकते हो एकदम स्मूद मूवमेंट है इसका तो आप इससे अपने मोबाइल से पैरानॉमिक शॉट भी ले सकते हो तो एकदम बढ काम है एक तो मैंने बता दिया आपको एक एक अटीशेक है इसमें एक इसमें आप परानॉमिक शॉट ले सकते हैं रोटेट करके तो गईज अभी मैं आपको इसका लाइफ टेस्ट करना चाहता था एकदम सेल्फी स्टिक को एकदम एक्टेंड करके कि कितना आपको एरिया मिलेगा अपने कैमरे में बट फिलाहल में वह भी नहीं कर सकता क्योंकि भार बहुत तेज बारिश हो रही है मैं बाद में रिकॉर्ड करके वीडियो में एक कर दूंगा तो उस क्लिप में आप देखो कि जब आप इसे सेल्फी स्टिक मोड में यूज करोगे जब आप व्ल कर सकते रिकॉर्डिंग को तो यह काफी चीज लगी मुझे एंड को आपका व्लॉग एक्सपिरेंस इससे कुछ ऐसा रहने वाला है एंड अगर हम इसके एक्जेक्ट लेंद की बात कर ले तो इसमें आपको जो लेंद देखने को मिलेगी वह एक्जेक्ट है 1.54 मीटर तो इसी बारिश में व्लॉइंग करना तो मुश्किल है तो आप घर बैटके रिल्स बना सकते हो इसे आप ट्रैपॉर्ड मोड में यूज करोगे यहां पर आपको मॉइल होड़ देखने को मिली रहा है अगर आपका स्लाइट नहीं है तो यह आप इन्होंने लाइट की है तो क्रियेटर के लिए मैं बोलूगा कंप्लीट पैकेज है अगर आपके पास यह है तो आपको और किसी भी तरह का ट्रैपॉर्ड लेनी की जरूरत नहीं पड़ेगी इसमें अपना मॉइल लगा सकते हो इसी में अपना कैमरा भी लगा सकते हो एन इसकी हाइट भी अच्छी का इसमें रबट दिये हैं इससे क्यों आता है एक जब आप फ्लोर पर रखोगे तो इसमें ग्रिप बनी रहेगी जिससे यह लेगा नहीं कि हलकी टक्का लगते कहीं बार ट्रैपॉर्ड मों हिल जाते है ना जगह से इसमें कुछ नहीं होगा क्योंकि नीचे इनोंने रबट दी है तो इसका जो डिजाइन है पूरा वो मुझे काफी यूनीक लगा इतना कॉम्पैक साइज है इसका देखो आप इस अपने बैग में रख सकते हो और कहीं भी से ट्रैपोड के तार यूज कर सकते हो इसमें आपको मोबाइल होल्डर चैमरा होल्डर और इसको अज़स् के तरह से यह पूरा कंप्रीट पैकेज है अगर आप एक क्रियेटर हो तो मैं बोलूंगा आप इससे बाइक कर सकते हो डेफिनेटली एमेजान पर आपको देखने हो मिल जाएगा एमेजान में इस समय इसी कॉस्ट कुछ चल रही है डबल टू डबल नाइन आप उसमें उस